हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। ये देखिए मिनी रोज मेरा खिल चुका है, लेकिन आज हम गुलाब के पौधे पर बात नहीं करेंगे। मार्च में हम कितने पौधे लगा सकते हैं cutting से और रूट डिवीजन से, उनके बारे में बात करेंगे। आज मैं आपको दिखाऊंगी 30 से 35 ऐसे पौधे जो परमानेंट हैं और cutting या रूट डिवीजन से आप उनको लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ से नए प्लांट निकले हुए हैं। आप या तो इनको प्लांट को सेपरेट कर सकते हैं या फिर ऐसे जो मैच्योर ब्रांच में से एक में से दो बनी हुई हैं उनको भी आप ले सकते हैं। ये एग्लोनिमा है, आप इनको पानी में भी ग्रो कर सकते हैं और मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हैं। देखिए मैंने इसकी cutting लगाई हुई है, ये दूसरा कलर है इसका और ये cutting अच्छे से चल चुकी है मेरी। और एक दूसरी cutting है जो लिपस्टिक एग्लोनिमा हम इसको कहते हैं, लिपस्टिक एग्लोनिमा के नाम से जाना जाता है। इसकी किनारी पिंक कलर की होती है। और नेक्स्ट है क्लांचो। क्लांचो का ये ऑरेंज कलर है, देखिए कितना खूबसूरत है, ये इतना ही ब्राइट है। और रेड कलर है, रेड कलर के थोड़े फूल जो हैं स्पेंड हो चुके हैं। क्लांचो एक ऐसा पौधा है जिसकी cutting हम पूरे साल लगा सकते हैं और कभी ख़राब नहीं होगी। आगे मैं वीडियो में इसकी cutting भी दिखाऊंगी आपको। तो देखिए फिर है एस्पेरेगस। ये मेरे पास में दो कलर हैं और दो अलग-अलग वैरायटी आप कह सकते हैं। एक ये वाली है और दूसरी आप ग्रीन पहले देख चुके हैं। दोनों को आप रूट डिवीजन से अलग कर सकते हैं। ये रूट डिवीजन से आप सेपरेट करके नए पौधे बना सकते हैं। रिक्वायरमेंट इनकी एक जैसी ही है, कोई अलग नहीं है। वेल ड्रेन सॉइल चाहिए और एक साल में दो बार आप इन्हें फर्टिलाइज़र दे देंगे तो कोई भी इनको और फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं होगी। आप इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं या फिर आप डीएपी के दाने भी दे सकते हैं। फिर है ये नेक्स्ट फॉक्सटेल फर्न। इसको फॉक्सटेल फर्न इसलिए कहते हैं, देखिए आप देख सकते हैं लोमड़ी की पूंछ की तरह इसके ये हैं डिज़ाइन बने हुए, तो शायद इसीलिए इसको फॉक्सटेल फर्न कहते हैं। इसकी रिक्वायरमेंट भी एस्पेरेगस की ही तरह है, जैसे इनकी रिक्वायरमेंट है वैसे ही वेल ड्रेन सॉयल और कम फर्टिलाइज़र में चलने वाले पौधे। मैं वही पौधे दिखाऊंगी जो परमानेंट हैं, जिनमें आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है पूरे साल, और एक से कई पौधे आप बना सकते हैं, आपको दोबारा नर्सरी से लाने नहीं पड़ेंगे। ये है पीस लिली का पौधा, इस पे वाइट कलर के फ्लावर आते हैं और नए-नए बेबी प्लांट ऐसे निकलते रहते हैं साइड से, जिन्हें आप सेपरेट करके नए पौधे बना सकते हैं। वाइट कलर का मेरे इस पीस लिली के पौधे में फूल आता है जो काफ़ी सुंदर दिखाई देता है, पत्तियां काफ़ी चमकदार होती हैं, सेमी शेड का पौधा है। ऐसे ही एस्पेरेगस भी सेमी शेड का पौधा है, ज़्यादा धूप इन्हें बर्दाश्त नहीं होती। और फिर ये है सफलेरा। सफलेरा भी cutting से आसानी से लग जाता है और इसे अम्ब्रेला प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसकी पत्तियां जो हैं वो अम्ब्रेला की तरह दिखाई देती हैं। काफ़ी खूबसूरत पौधा है, आपके घर में खूबसूरती को बढ़ाए रखेगा। आप इसे सेमी शेड में भी रख सकते हैं, थोड़ा धूप में भी रख सकते हैं। इसकी जो cutting आप लगाएंगे वो थोड़ी सी मेच्योर ब्रांच लें, ज़्यादा बारीक ना लें। पेंसिल से थोड़ी मोटी थिकनेस भी होगी तो अच्छा होगा, लेकिन ये दो नोड एरिया कम से कम मिट्टी के अंदर जाने चाहिए। इतनी बड़ी आपको इसकी कलम लेनी है लगाने के लिए।
सफलेरा इजी टू मेंटेन है, परमानेंट प्लांट है। फिर है कैरोसोला ओबाटा। कैरोसोला ओबाटा जो प्लांट है ये काफ़ी शुभ माना जाता है घर में लगाना, cutting से आसानी से लग जाता है, पत्ती से भी ग्रो हो जाता है, लेकिन इसे cutting से लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। देखिए मेरे पास में ये इसकी एक ब्रांच टूट गई थी, मैंने इसको लगा दिया था और ये आसानी से ग्रो हो चुका है। इसकी cutting इजीली लग जाती है। थोड़ा सा सुबह की धूप मिल जाए वो ही काफ़ी है, पूरे धूप में ना रखें, पत्तियां वरना ख़राब हो जाती हैं। और इसको आप आसानी से घर में लगा सकते हैं। लेकिन नेक्स्ट पौधा है, इसी में ये उग गया था, पत्ती से भी ग्रो होता है। कोई भी सकुलेंट मैंने पत्ती से इतनी तेज़ी से ग्रो होता हुआ नहीं देखा जितनी तेज़ी से ये ग्रो होता है। इसका नाम मुझे नहीं पता है, मुझे एक फ्रेंड ने ये दिया था। और इसका बड़ा पौधा भी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये है, इसको अगर धूप में रखती हूँ तो इसका कलर ये ब्राउन सा हो जाता है और देखने में काफ़ी खूबसूरत है। अभी फूल आए हुए हैं, पत्ती से आप ग्रो कर लीजिए, ब्रांच से आप ग्रो कर लीजिए, cutting से, कैसे भी इसको आप दस दिन भी पानी नहीं देंगे कोई प्रॉब्लम इस पौधे को नहीं है। इतना शांत स्वभाव पौधा आप इसको कह सकते हैं। आप cutting से आसानी से लगाइए। फिर है यूफोबिया मिली। इस वक्त यूफोबिया मिली पे काफ़ी फ्लावर आए हुए हैं और गर्मियों का ये फूल देने वाला पौधा है। थोड़े कांटे हैं, बच्चों से दूर ही रखें क्योंकि कांटे लग सकते हैं, लेकिन फूलों में इसका कोई जवाब नहीं। इतने फूल होते हैं कि पत्तियां कम होती हैं और फूल ज़्यादा होते हैं। ये देखिए इसकी cutting भी आसानी से लग जाती है। आप इसे 10 इंच की cutting ले सकते हैं, 4 इंच की cutting ले सकते हैं या फिर एक फीट की भी cutting ले सकते हैं। कोई भी cutting आसानी से ग्रो हो जाती है। ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने खुद देखा है इसको लगा के। और फिर है सिंगोनियम। सिंगोनियम सेमी शेड का पौधा है, ज़्यादा धूप में आप नहीं रख सकते। ज़्यादा धूप में रखेंगे पत्तियां जो हैं वो जल जाएंगी, बर्न हो जाएंगी। आप इसको थोड़ा सेमी शेड में ही रखिए। काफ़ी सुंदर पौधा है, ऑफिस में अंदर रख सकते हैं, घर में अंदर रख सकते हैं। एरियल रूट निकलती रहती हैं, कोई भी टहनी आप यहाँ से ले लीजिए जिसमें एरियल रूट निकली हुई हैं। एक पौधे से ही आपका पूरा गमला भर जाएगा और काफ़ी सारे प्लांट तैयार हो जाएंगे। फिर है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट एक ऐसा पौधा है जो एयर प्यूरीफायर है, ऐसे ही सिंगोनियम भी है, मनी प्लांट भी है। आप इनको घर में अंदर लगाइए, बाहर लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये रूट डिवीजन से नहीं, ऐसे बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, उससे आप इनको सेपरेट कर सकते हैं आसानी से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर चलिए बात करते हैं सकुलेंट पौधों की। सकुलेंट पौधे में आप देख सकते हैं इसमें चार से पांच वैरायटी लगी हुई हैं, एक साथ ट्रे garden बना हुआ है। तो ये कुछ अलग कलर है, ऐसे एक ब्रांच निकली हुई है, इसको कट करके आप लगाएंगे नया पौधा तैयार हो जाएगा। पत्ती से भी ग्रो हुए हैं, पत्ती वाले भी मैं आपको दिखाऊंगी कैसे ग्रो हुए हैं मेरे प्लांट। और काफ़ी हार्डी प्लांट हैं ये। जो भी सकुलेंट मैंने लगाए हैं वो हार्डी वैरायटी लगाई हैं, क्योंकि कुछ सकुलेंट प्लांट ऐसे होते हैं जो काफ़ी महंगे आते हैं और जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं, फिर हमें दुख होता है। तो ये cutting से मैंने लगाया है। इसमें cutting से लगाने के बाद देखिए एक पत्ती गिर गई थी और ये इसी में एक छोटा सा बेबी प्लांट भी इसके पास निकल आया है।
तो मैं अगर पत्तियाँ कोई टूट जाती हैं तो ऐसे ही उसी पॉट में रख देती हूँ, अलग नहीं डालती। कई बार उसमें होता है कि प्लांट निकल भी आता है, कई बार होता है नहीं निकलता, लेकिन अगर प्लांट बन जाए तो ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है, वेल ड्रेन सॉइल चाहिए। और ये कैक्टस है, कैक्टस में आप देख सकते हैं चारों तरफ से ऐसे पब निकले हुए हैं, इनको आप आसानी से रिमूव करके लगा सकते हैं। काफ़ी लोगों को कैक्टस पसंद नहीं होता, लेकिन मुझे काफ़ी पसंद है तो इसलिए मैंने इसमें लगाया हुआ है। आपको अगर अच्छा लगता है तो आप भी लगा सकते हैं, कोई ज़्यादा केयर ज़रूरत नहीं है केयर की। और ये देखिए मेरा पूरा पौधा इसी प्लांट से भरा हुआ है, इस तरीके से पूरा पॉट कवर कर लेता है। और ये मैंने cutting से लगाए हुए पौधे हैं और यहाँ पत्ती से ग्रो किया है। ये आप देख सकते हैं ये पत्ती से ग्रो हुए हैं। पत्ती से ग्रो होने में थोड़ा टाइम लगता है, cutting से हमारा जल्दी ही पौधा हमें बड़ा मिल जाता है, तो इसलिए आप cutting से भी लगा सकते हैं और पत्ती से भी ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको कहीं से पत्तियां मिल जाती हैं तो उनसे ग्रो कर लीजिए। फिर ये देखिए मैंने पत्ती से इसको ग्रो किया है। इसका बड़ा पौधा मैं आपको दिखाऊंगी जो मेरे पास में दो तीन साल से है, वो भी काफ़ी खूबसूरत है। और ये वो ही पौधा है जो मैंने बताया था कि पत्ती से भी आसानी से ग्रो होता है काफ़ी तेज़ी से, लेकिन ये मैंने cutting लगाई थी, मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। तो सकुलेंट प्लांट की वही वैरायटी लगाएं जो हार्डी हैं। तो ये देखिए इसमें रूट्स कितने अच्छे से बनी हैं। फिर से हम लगा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ये पौधा ऐसे ही चलता रहेगा, ज़्यादा शिकायत ये नहीं करता है। और सकुलेंट की काफ़ी सारी वैरायटी मैं आपको दिखा रही हूँ। सबकी केयर वही है कि वेल ड्रेन सॉइल चाहिए और इसमें ज़्यादा पानी ना ठहरे। ज़्यादा पानी से सकुलेंट के जो पौधे हैं वो ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि इनकी पत्तियां जो गूदेदार होती हैं उनमें पानी पहले ही स्टोर होता है और उससे क्या होता है कि अगर हम ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये ख़राब हो जाएंगे। फिर नेक्स्ट है जेड प्लांट। जेड प्लांट की आप छोटी सी cutting भी लेंगे, आपको एक इंच की cutting भी आपकी चल जाएगी और कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगी। इसको भी शुभ पौधा माना जाता है घर में लगाना। और आप इसको किस तरीके से लगा सकते हैं, ये देखिए बोनजाई की तरह भी आप इसका एक पेड़ नुमा भी इसको बना सकते हैं, हैंगिंग में लगा सकते हैं। और भी कोई टोपियारी आपको बनानी है, जेड प्लांट हार्डी प्लांट है और बिगनर्स के लिए तो सबसे बेस्ट प्लांट है ये ग्रो करने के लिए। देखिए पूरी बास्केट कवर हो चुकी है। और ये देखिए क्लांचो की cutting जो मैंने लगाई हुई है वो अब ग्रो होना स्टार्ट हो गई हैं। थोड़ा सा वक्त लेती हैं लेकिन ग्रो अच्छे से हो जाती हैं। रियो का पौधा, रियो के पौधे में खास बात यह है कि इसकी पत्तियां नीचे से पर्पल कलर की होती हैं और ऊपर से ग्रीन कलर की। आप इसे कलर कॉम्बिनेशन में भी लगा सकते हैं। एक छोटा सा प्लांट आप इसका ले लीजिए, नीचे से छोटे छोटे पौधे निकलते रहते हैं। छोटी बोतल में ग्रो कर सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। इसको भी कोई ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत नहीं होती। फिर पर्पल हार्ट भी इसी के जैसा एक पौधा है, लेकिन इसकी पत्तियां दोनों साइड से पर्पल कलर की ही होती हैं। तो ये देखिए छोटी सी बोतल में लगा हुआ है ये पौधा। ये सभी पौधे परमानेंट हैं, एक बार आपके garden में आ जाएंगे दोबारा आपको लेने की ज़रूरत कभी भी नहीं पड़ेगी।
और कोई ऐसी इसमें दिक्कत नहीं आती है कि ये पौधे ख़राब हो जाएं। नेक्स्ट आप देखिए एलोवेरा। एलोवेरा सबके घर में होना ही चाहिए, स्किन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और बाकी चीज़ों के लिए भी ये काफ़ी दवाइयों में भी काम आता है। और इसके छोटे छोटे बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, उनको आप सेपरेट करके नए पौधे बना सकते हैं। पूरे पोट को कवर कर लेता है, तो आप इसको घर में ज़रूर लगाएं और ये भी एक शुभ पौधा माना जाता है। मेरा फेवरेट देखिए टर्टल वाइन। अभी इसका ग्रोइंग टाइम है और कितना खूबसूरत कलर इसका निकल के आया है। जब ये पूरा लटकेगी चारों तरफ से तो एक एक मीटर तक इसकी ब्रांच जो वो फैल जाती हैं। छोटी छोटी cutting इसकी लगती हैं। मैं इसे कई तरीके से यूज़ करती हूँ। देखिए पहले मैंने पॉट में हैंगिंग में मैं इसे लगाऊंगी और फिर जो बड़े गमले होते हैं उसमें भी मैं लगा के रखती हूँ। एक तो ग्रीनरी बनी रहती है, दूसरा पौधे में नमी बनी रहती है। इसकी जो, जो जड़ें हैं वो ज़्यादा गहराई तक नहीं जाती, मिट्टी में ऊपर ही ऊपर रहती हैं और बड़े पौधों में नमी बनी रहती है। देखिए मैंने इनमें इनको लगा दिया है और cutting को लगाने के बाद में आप पानी डालते रहिए, आसानी से चलेगा। फिर है ये पर्ल, इसको पर्ल प्लांट कहते हैं। ये भी एक सकुलेंट प्लांट है और मोती की तरह लटकता है, जैसे मोती की लड़ियाँ लटकी हुई हैं। काफ़ी फेवरेट प्लांट है ये भी मेरा। मैंने एक ब्रांच देखिए साइड वाले पॉट में रख दी थी और इसमें से भी इन्होंने जड़ें निकाल के अपनी मिट्टी में फिक्स कर ली हैं। तो ये यहाँ से कट कर दूंगी मैं, नया पौधा तैयार हो जाएगा। छोटी सी cutting आप लगा लीजिए, काफ़ी सुंदर लगता है। बहुत छोटा सा प्लांट मैं ये लेके आई थी और पूरा पॉट इन्होंने कवर कर लिया है इस तरीके से। पानी कम चाहिए। दूसरा मनी प्लांट, देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है वो मनी प्लांट है। मनी प्लांट की आप cutting पानी में भी ग्रो कर सकते हैं, मिट्टी में भी। लेकिन एरिका पाम को मैंने देखा है कई यूट्यूबर बताते हैं कि आप रूट डिवीजन से इसे अलग कर लीजिए, लेकिन मैंने इसे देखा है कि बहुत जल्दी शौक में चला जाता है प्लांट और जल्दी ही मरने के चांसेस इसके हो जाते हैं। तो मैं इसको नहीं कहूँगी कि आप इसको रूट डिवीज़न से अलग कर लीजिए, मतलब प्लांट को सेपरेट कर लीजिए। ये ऐसे ही अच्छा लगता है। अगर आपका गमला भर गया है तो दूसरे थोड़े बड़े गमला इसे दे दीजिए, तो इसको भी आप ऐसे ही रखिए तो ज़्यादा अच्छा है। फिर है ये आप देख सकते हैं बन्नी कैक्टस। इसके जो डिज़ाइन है वो बन्नी के कानों की तरह हमें दिखाई देता है। इसको आप ट्विस्ट करके निकाल लेंगे किसी भी पीस को और मिट्टी में लगा दीजिए, आसानी से चल जाएगा। वेल ड्रेन सॉइल चाहिए। फिर है ये बर्ड ब्रांडी। बर्ड ब्रांडी का प्लांट कहते हैं। ये मदर प्लांट है मेरे पास में इसका, और इसे मैं बड़े पॉट में रिपोर्ट करने वाली हूँ। और ये छोटे छोटे पौधे मेरे बन गए हैं, cutting से लग जाता है। सकुलेंट प्लांट मैं आपको दिखा देती हूँ, काफ़ी सारे मेरे पास में है। देखिए तीन पौधे एक साथ निकले हैं, इनको बाद में सेपरेट कर लेंगे और सभी अलग अलग हैं, अलग अलग डिज़ाइन के पौधे हैं। इस तरीके के ये जो प्लांट निकले हुए हैं इनको कट करके भी हम नया पौधा बना सकते हैं। पत्तियों से ग्रो कर सकते हैं, जो इनके नए पौधे निकल सकते हैं उनसे अलग करके ग्रो कर सकते हैं। ये कुछ अलग कलर है, या फिर आप इनकी cutting भी लगा सकते हैं।
फिर है ये फर्न। फर्न भी रूट डिवीज़न से ही तैयार होगा, इसमें कोई बीज वगैरह मैंने आज तक नहीं देखा है कि सीड्स बनते हैं। तो नेक्स्ट आप देख सकते हैं वंडरिंग जू। वंडरिंग जू की दो वैरायटी मेरे पास है, छोटी से छोटी cutting भी चल जाती है और इस वक्त इनका ग्रोइंग टाइम है क्योंकि विंटर में ये ज़्यादा ग्रो नहीं होती है। देखिए मैंने दो कलर एक साथ लगाए हैं, टर्टल वाइन और वंडरिंग जू। देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं, जब इन्हें हैंग करते हैं तो ये लटकते हुए काफ़ी अच्छे दिखाई देंगे क्योंकि टर्टल वाइन लंबी हो जाती है और ये इसकी दूसरी वैरायटी है। देखिए इस पर थोड़े थोड़े ये लाइनिंग बनी हुई है। तो दो वैरायटी मेरे पास में है वंडरिंग जू की। फिर ये सिनारियो करके कुछ प्लांट है, इसकी जो पत्तियां हैं ये पत्तियां ही हैं, ये सुई जैसी दिखाई देती हैं लेकिन काफ़ी सॉफ्ट हैं। इसकी cutting आप कोकोपीट में लगा दीजिए, काफ़ी जल्दी ग्रो होना स्टार्ट हो जाएगी। कोकोपीट में ही मैंने देखा है कि आसानी से इसकी जो cutting है वो चल जाती है। आप यहाँ से कट करिए और लगा दीजिए, कोई ज़्यादा मेहनत की इसके साथ ज़रूरत नहीं है और देखने में ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। फिर है डाइंथस। डाइंथस का भी ये बेस्ट टाइम है cutting लगाने का। डाइंथस की आप cutting ले लीजिए, इस वक्त आप ग्रो करेंगे तो आसानी से डाइंथस की cutting ग्रो हो जाएगी। आपका garden देखिए फूलों से भरा रहेगा और काफ़ी सारे वैरायटीज़ की आती हैं, अलग अलग डिज़ाइन कलर आप देख सकते हैं। ये दूसरा कलर मेरे पास में है और ये दोनों पौधे मेरे पास में तीन साल से हैं जो लगातार मेरे पास बने हुए हैं। मैंने ऊपर से प्रून करती रहती हूँ और इसमें ये मैंने गुलाब के पौधे के अंदर लगाया हुआ है, एक बड़ा ड्रम है जिसके अंदर गुलाब लगा हुआ है और इसी में ये मेरा डाइंथस लगा हुआ है। तो cutting से आप डाइंथस को भी इस टाइम ग्रो कर सकते हैं। और फूल इतने सुंदर हैं, देखिए पूरा चारों तरफ से फूल भरे हुए हैं। और मैंने इसको निकाला नहीं है, दो साल से, दो ढाई साल से मेरे इसी कंटेनर में ये चला हुआ है। फिर हम नाइन ओ क्लॉक को कैसे भूल सकते हैं इस वक्त। नाइन ओ क्लॉक गर्मियों का सबसे ज़्यादा फूल देने वाला पौधा है मेरे हिसाब से। काफ़ी सारे कलर हैं, मैंने सबके एक एक पोट रखे हुए थे, तो आप इनकी cutting इस वक्त लगा लीजिए। काफ़ी सारे कलर ये हैं। नाइन ओ क्लॉक छोटे से छोटे कंटेनर में चल जाता है, cutting से आसानी से लग जाता है। पर्सलेन भी एक ऐसा ही पौधा है, इसके भी सभी कलर मेरे पास हैं, काफ़ी सारे, सभी तो नहीं कह सकती, काफ़ी सारे कलर मेरे पास हैं। तो ये भी cutting से लगने वाला पौधा है, तो इसको भी आप लगा लीजिए। नेक्स्ट है कपूर तुलसी। कपूर तुलसी पुदीने की तरह होती है देखने में और ये एसिडिटी और सर के दर्द में काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। कहते हैं खाली पेट इसके पत्ते चबाने चाहिए। इसको आप रूट डिवीजन से अलग कर सकते हैं। फिर है पर्पल कलर की, ये देखिए मेरे पास में पोटैटो वाइन है, ग्रीन और पर्पल दोनों मेरे पास थी, अभी ग्रीन नहीं ग्रो हुई है, पर्पल को आप cutting से लगा सकते हैं। और इस वक्त अपराजिता में ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, ये बीज से उगने वाला पौधा है, cutting से नहीं लगेगा। अपराजिता भी गर्मियों का फूल देने वाला प्लांट है। फिर चंपा, चंपा में देखिए नई ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। मैंने जो प्रून कर दिया था वो नई ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। इसकी आप एक फीट की cutting भी लगा सकते हैं, डेढ़ फीट की cutting भी लगा सकते हैं। इसका पौधा काफ़ी जल्दी तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, जितने मैं पौधे दिखा रही हूँ और उनके बारे में जो बता रही हूँ, अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा प्लीज़। और ये देखिए, ये रेन लिली के बल्ब हैं, रेन लिली के पौधे मेरे लगे हुए हैं। इस वक्त आप इन्हें बल्ब से अलग कर सकते हैं, ये प्याज जैसे इसमें आपको दिखाई देंगे। और ये देखिए मेरे जो बड़े प्लांट है, जो मैंने छोटा सा पत्ती से प्लांट दिखाया था, उसके बड़े पौधे हैं मेरे पास। फिर आपको मैं दिखाऊं, इस वक्त ये बड़े पौधे देखने के बाद में देखिए इस वक्त ये खिला हुआ है पिटूनिया, काफ़ी अच्छे फूल आ रहे हैं पिटूनिया में। ये देखिए, ये एक आप देख रहे हैं काफ़ी खूबसूरत सकुलेंट प्लांट है और इसमें जो है ये बने हुए हैं स्ट्रिप सी, पट्टियाँ सी बनी हुई हैं और इसके अंदर छोटे छोटे बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। इसका नाम भी मुझे नहीं पता है, लेकिन इसकी काफ़ी सारी वैरायटी आती हैं, मुझे नाम मैं इसका भूल जाती हूँ बार बार। तो इसमें छोटे छोटे पौधे निकलते रहते हैं और उन्हीं से आप नया प्लांट इसका बना सकते हैं। और ये देखने में आप देख रहे हैं कितना सुंदर है। इसकी एक ट्विस्ट वैरायटी भी आती है, वो मेरे पास नहीं है। फिर स्नेक प्लांट की ये देसी वैरायटी आप कह सकते हैं, जो बड़ा हो जाता है, एयर प्यूरीफायर है, इंडोर आउटडोर आप कहीं भी रख सकते हैं, ज़्यादा धूप में मत रखिएगा। इसके बेबी ऐसे प्लांट निकलते रहते हैं, उनसे आप इन्हें सेपरेट करके बना सकते हैं और पत्ती की cutting से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। फिर आप देखिए स्पाइडर प्लांट, स्पाइडर प्लांट का सबसे अच्छा बेनिफिट है, इसमें एक तार सा निकलता है और उसके ऊपर इसके बेबी प्लांट निकलते हैं, जैसे कोई वायर होना ऐसे निकलता है इसके पौधे से, और उसी के ऊपर देखिए ये बेबी प्लांट लटकते रहते हैं। आप इन्हें पानी में भी ग्रो कर सकते हैं, आप इसे मिट्टी में भी लगा सकते हैं। पानी में भी ये काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। ये पानी में ग्रो मैंने किया हुआ है, ये देखिए छोटे से कप में ही मैंने कई पौधे लगाए हुए हैं और ये काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। मैं इन्हें पानी में ही ग्रो करूँगी, मिट्टी में नहीं लगाऊंगी। फिर है पांडा फाइकस। पांडा फाइकस की पत्तियां काफ़ी चमकदार होती हैं और आप इसे कोई भी शेप इस तरीके से दे सकते हैं। मैं इसे कुछ यूनिक शेप देना चाहती हूँ तो इसलिए मैंने इसको लगाया हुआ है। छोटी सी cutting भी इसकी चल जाती है, बरसात में लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। येलो मिनी रोज खिला हुआ है। फ्रेंड्स, अगर मेरे बताए हुए पौधे जितने भी मैंने दिखाए हैं वो मेरे पास परमानेंट हैं, कई सालों से चल रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि मैंने जानकारी अच्छी दी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई कमी रह गई हो तो वो भी आप बताइएगा। आपको जो जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें। राधे राधे।